ओके, सुप्रभात बच्चों। chawal ki rotiyan पाठ को तो आप लोग पढ़ चुके हो, पाठ का शब्दार्थ भी आप लोग लिख चुके थे। अब हम इसमें से थोड़ा सा आज अभ्यास करते हैं, प्रश्न उत्तर, ठीक है। तो इस पाठ का आपको अभ्यास लिखा दे रहा हूँ, आप लोग ध्यान से इसको देखते जाइए और अपने कॉपी में नोट कर लीजिएगा, ठीक है। पहला प्रश्न है इसमें, नाटक में हिस्सा लेने वालों को पात्र कहते हैं। कोई भी नाटक होता है, जैसे आप लोग फिल्म में ही देखते हो, फिल्म में कलाकार काम करते हैं जिसको हम लोग हीरो, खलनायक, विलेन, है ना, नायक, हीरोइन, नायिका, ये सब बोलते हैं ना। तो उन सबको हिंदी में हम लोग इसको बोलते हैं पात्र। क्या बोलते हैं? पात्र बोलते हैं, ठीक है। हिंदी में इसी को हम लोग पात्र बोलते हैं। और इंग्लिश में जिसको हम लोग कई सारे नाम है, पात्र मतलब नेगेटिव भूमिका बोलते हैं, नकारात्मक भूमिका में जिसको हम लोग खलनायक बोलते हैं, है ना। और कुछ किसमें रहते हैं, अच्छी भूमिका में रहते हैं जिसको हम लोग हीरो बोलते हैं। तो बस यही अंतर है, ज़्यादा इसमें कुछ अंतर नहीं है, ठीक है। तो अब ये पात्र दो कैटेगरी में इनको डिवाइड किया जाता है। जिन पात्रों की भूमिका महत्वपूर्ण होती है उन्हें मुख्य पात्र कहते हैं, और जिनकी भूमिका ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं होती उन्हें गौण पात्र कहते हैं। तो इस तरह से मुख्य पात्र होते हैं और गौण पात्र। तो आपको यहाँ पे क्वेश्चन है, बताओ इस नाटक में कौन-कौन मुख्य और गौण पात्र हैं। तो जैसे आपने पाठ को पढ़ा ही है, जान ही रहे हैं कौन-कौन से मुख्य पात्र थे, कोको, मिमी और तिनसु, जो आपस में गहरे दोस्त थे, है ना। कोको, मिमी और तिनसु। और गौण पात्र में है नीनी और उबातून, जो क्या है, इस नाटक को और आगे खींचने के लिए आ रहे थे इसमें, है ना, और नाटक को आगे बढ़ा रहे थे। और साइड में उनका, जिसको हम लोग साइड बिजनेस, सॉरी, इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, मतलब सहपात्र, ठीक है। तो इस तरह से प्रश्न है। अगला फिर आते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है इसमें। अगला प्रश्न कहते हैं एक झूठ बोलने के लिए सौ झूठ बोलने पड़ते हैं। क्या तुम्हें कहानी पढ़कर ऐसा लगता है? कहानी के मदद से इस बात को समझाओ। क्या तुमको ऐसा लगता है कि कभी मान लो कोई एक गलती कर दिए और उसको झूठ बोल दिए, है ना, अब उस झूठ को छुपाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ऐसे बहुत सारे झूठ बोलने पड़ेंगे, क्योंकि आपको पहले वाले झूठ को छुपाना है, है ना। तो ऐसा इस पार्ट में हुआ है। हाँ, एक झूठ को छिपाने के लिए बहुत सारे झूठ बोलने पड़ते हैं। आपने इस नाटक में देखा ही है, एक झूठ को छिपाने के लिए बहुत सारे झूठ बोलने पड़ते हैं। इस नाटक में कोको अपनी मनपसंद chawal ki rotiyan को खुद खाना चाहता है।
है ना? आपने इस पाठ में देखा कि चावल को रोटियों को खुद खाना चाहता है, किसी से शेयर नहीं करना चाहता। अब खुद खाएगा तो उसको छिपाना पड़ेगा और उसको छिपाने के लिए उसे कई सारे झूठ बोलने पड़ते हैं। अपने दोस्तों से इसे छिपाने के लिए वह सबसे कई सारे झूठ बोलता है। कभी बोलता है पेट भर गया है, कभी बोलता है रेडियो खराब है, कभी बोलता है माँ को एलर्जी है। इस तरह से कई सारे झूठ बोलने पड़ते हैं, है ना? तो इस तरह से कई सारे झूठ बोलते हुए वो अपने रोटियों को छिपाना चाहता है। मतलब क्या हुआ? आपको एक झूठ यदि छिपाना है तो उसके लिए बहुत सारे झूठ बोलने पड़ेंगे। ठीक है? अगला प्रश्न है, एक ही चीज़ के विभिन्न रूपों के अलग अलग नाम हो सकते हैं। जैसे नीचे ऐसे कुछ शब्द दिए गए हैं, उनमें अंतर बताओ। अब यहाँ पे जैसे ये सारे मटेरियल चावल के अंतर्गत आते हैं, है ना? चावल, धान, भात, मुरमुरा और चिवड़ा, सब किससे रिलेटेड है? चावल से। लेकिन सबका मीनिंग अलग अलग है, हर अलग अलग चीज़ें हैं। उसके बाद दूसरा जैसे ये दाल के बारे में है, साबुत दाल, धुली दाल और छिलका दाल। इसी तरह से व्हीट या गेहूँ से संबंधित है, गेहूँ, दलिया, आटा, मैदा और सूजी। ऐसे सब के नाम अलग अलग हैं, लेकिन सब एक ही आइटम है। ठीक है, तो क्या क्या है उसी के बारे में यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो सबको एक एक करके मैं लिख रहा हूँ, ध्यान से देखते जाइए। ठीक है, सबसे पहला है चावल। चावल क्या है? धान में से निकला दाना चावल कहलाता है। धान आप लोग देखे हो, जब उस धान, है ना, धान क्या होता है, इसी में आगे है देखिए धान, छिलका चढ़ा चावल धान कहलाता है। मतलब फ़र्स्ट रूप होता है धान, फिर जब उस धान को, धान के उस छिलके को निकाल लिया जाता है तो हमको क्या मिलता है? चावल। सबसे पहले होता है धान, फिर धान के अंदर क्या रहता है? चावल। अब भात, भात तो सभी जानते हो, किसको बोलते हैं भात? पके हुए चावल को भात कहते हैं, है ना, पके हुए चावल को भात कहते हैं। मतलब पानी वगैरह डाल के जब उसको पकाया जाता है तो उसी चावल को हम क्या बोलते हैं? भात। ठीक है, उसके बाद है मुरमुरा। मुरमुरा मतलब चावल को भून कर मुरमुरा बनाया जाता है। आप लोग देखे होंगे चावल को क्या करते हैं, जैसे फ्राई, क्या करते हैं उसको, बालू वगैरह में भुना जाता है चावल को, तो क्या बनता है? मुरमुरा बोलते हैं। कई अलग अलग भी नाम है इसके, कहीं पे मूढ़ी भी बोलते हैं इसको। ठीक है, उसी तरह से चिवड़ा।
है ना? क्या है? चिवड़ा। चिवड़ा तो जानते ही होंगे। धान को भिगोकर या उबाल कर कूटने से चिवड़ा बनता है। धान को भिगोकर या उबाल कर कूटने से चिवड़ा बनता है। धान या चावल को क्या करते हैं? पानी में भिगो देते हैं, फिर उसको कूटा जाता है, चपटा कर दिया जाता है उसको। तो क्या बनता है वो? चिवड़ा। इसी तरह से साबुत दाल। साबुत दाल किसको बोलेंगे? जिसका छिलका उतारा नहीं गया होता तथा जिसका दाना भी पूरा होता है। आप लोग जानते हो दाल को क्या करते हैं? एक बीज को दो टुकड़ा करके फिर उसको दाल पकाया जाता है। लेकिन साबुत दाल क्या होता है? जब वो पूरा होता है दाना, उसको उस तरह से बीच से दो टुकड़ा नहीं किया रहता और उसका छिलका भी नहीं उतारा गया रहता है। ऐसे दाल को बोला जाता है साबुत दाल। ठीक है? ऐसे दाल को क्या बोलते हैं? साबुत दाल। फिर आता है धुली दाल। बिना छिलके की दाल को धुली दाल कहते हैं। बिना छिलके की दाल। मतलब जब पहले क्या था? साबुत दाल, जिसमें छिलका लगे हुए रहता है। ठीक है? और टुकड़ा नहीं होता। फिर उसी को क्या करते हैं? धुल, धुली दाल। छिलका उसका निकाल के उसको दो टुकड़ा कर देते हैं। तब वो बन जाता है धुली दाल। फिर है छिलका वाली दाल। टूटी भी, लेकिन छिलके वाली दाल। छिलका भी रहता है और दाल को दो टुकड़ा कर दिया जाता है, तब वो बन जाता है छिलका दाल। अगला है गेहूँ। अब ये सारे आइटम है गेहूँ के, है ना? पहला है गेहूँ, साबुत दाना। जैसे धान रहता है, उसी तरह से गेहूँ भी एक साबुत दाना रहता है जो हमको फ़सल से मिलता है। अब उससे पहले बनाते हैं दलिया। गेहूँ को दल कर अथवा मोटा पीसकर दलिया बनाया जाता है। ठीक है? गेहूँ को दल कर अथवा मोटा पीसकर दलिया बनाते हैं। बहुत ही पौष्टिक होता है। पौष्टिक मतलब खाने के लिए अच्छा रहता है ये। बच्चों को ज़्यादातर खिलाया जाता है। आप लोग देखे होंगे आंगनबाड़ी में बांटा भी जाता है इसको, है ना? उसके बाद है आटा, जिसकी आप रोज रोटी खाते होगे। गेहूँ के दानों को बारीक पीसकर आटा बनाया जाता है। गेहूँ के दानों को बारीक पीसकर आटा बनाते हैं। उसके बाद आती है मैदा। गेहूँ के बाहरी परत को निकालकर फिर उसको बारीक पीसकर मैदा बनाया जाता है। आटा और मैदा दोनों से एक ही चीज़ से बनती है गेहूँ से, लेकिन क्या है? आटा डायरेक्ट पीसा जाता है। और लेकिन मैदा पीस, मैदा बनाने के लिए क्या करते हैं? पहले गेहूँ के बाहरी आवरण को निकाल दिया जाता है। बाहरी आवरण को निकालते ही एकदम सफ़ेद कलर का आपको गेहूँ मिलेगा। फिर उसको पीसकर वहाँ से मैदा बनाते हैं। और सूजी क्या है? इसी, ये जो पहले वाला स्टेप है मैदा बनाने के लिए, उसी मैदे वाले में बाहरी परत को निकाल दिया जाता है, फिर उसको दरदरा पीसते हैं छोटे छोटे दाने के रूप में, तब वो बनता है सूजी।
ठीक है? तो इस तरह से इस चैप्टर का ये कुछ क्वेश्चन आंसर हैं। इसके अलावा जो प्रश्न उत्तर हैं, वो आपको खुद से बनाने हैं। उन प्रश्न उत्तर को मैं फिर से आपको गूगल क्लासरूम में ही दे दे रहा हूँ। आप लोग वहाँ से देखकर उनके उत्तर खुद से खोजकर लिख लीजिएगा। ठीक है? Okay, thank you, good bye.